लिए हम आप सबको पुनः निवेदन करके हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हैं। आप सब प्रसन्नचित्त रहें।
नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। अपने दिव्य दरबार में चमत्कार और विवादित बोल के लिए जाने जाने वाले bageshwar dham sarkar पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री एक बार फिर से चर्चे में हैं, विवादों में हैं और उन्होंने माफ़ी भी मांग ली है। माफ़ी मांगने का ये कोई पहला मामला नहीं है, वो इससे पहले भी कई मामलों में माफ़ी मांग चुके हैं। ताज़ा मामला है साईं बाबा का। उन्होंने अपने एक बयान में कहा था कि शंकराचार्य साईं बाबा को भगवान नहीं मानते थे, मंदिरों में प्रतिमा लगाने का, मूर्ति लगाने का विरोध किया था। साईं एक मुस्लिम थे। यही बयान उन पे भारी पड़ गया, चौतरफा आलोचना होने लगी। फिर उन्होंने कहा कि मैंने अपनी बात नहीं कही थी, शंकराचार्य ने जो कुछ भी कहा था उसे दोहरा दिया था। वो संत और फकीर हो सकते हैं लेकिन भगवान नहीं। ये जो बयान दिया था वो शंकराचार्य के हवाले से दिया था। इसके बावजूद यदि किसी की भावना आहत हुई है तो माफ़ी मांगता हूँ। ये उन्होंने उनके ऑफिशियल जो ट्विटर हैंडल है उससे ट्वीट किया गया है। इसके पहले एक प्रवचन के दौरान महान संत तुकाराम की पत्नी को लेकर के जो उन्होंने टिप्पणी की थी उस पर भी उनको माफ़ी मांगनी पड़ी थी कि प्रवचन के दौरान संदर्भ बस संत तुकाराम का जिक्र आया, फिर उनकी पत्नी का आया, उसमें उन्होंने कहा जो कुछ भी कहा वो संदर्भ बस था, किसी को चोट पहुंचाने या अपमानित करने का इरादा नहीं था। फिर भी यदि किसी की भावना आहत हुई है तो वो माफ़ी मांगते हैं। और भी कई मामलों में माफ़ी मांग चुके हैं। तो बाबा बोलते हैं, बहुत बोलते हैं, और जो बहुत बोलता है बहुत बहुत जल्दी फंसता भी है। यही उनके साथ भी हो रहा है। नागपुर में गए थे तो दिव्य दरबार और चमत्कार को लेकर के विवाद पैदा हो गया था। वहाँ पे अंधविश्वास निर्मूलन जो समिति है, श्याम मानव, उन्होंने शिकायत दर्ज की थी। आरोप यह है कि बाबा को वहाँ से भागना पड़ा था, रायपुर आ गए थे, फिर वहाँ पे आकर के मीडिया की चुनौती को स्वीकार किया था। अब कौन पक्ष कितना सही है इसके बारे में दावे के साथ कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि क्योंकि जहाँ पे श्रद्धा और विश्वास का मामला आ जाता है वहाँ पे सारा विज्ञान फेल हो जाता है। जो मामले सामने हैं, जिस मामले में वो माफ़ी मांगते हुए दिख रहे हैं, इसका मतलब साफ है कि उन्होंने गलत बोला था, तभी तो माफ़ी मांग रहे हैं। रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.